तो मैं शहलेश आपका स्वागत करता हूँ वाइफाई जी के आज के और एक नए फ्रेश वीडियो में और दोस्तो आज इस वीडियो में हम जानेगे दोस्तों सैमसंग गैलक्सी जेटी प्लो जो की दोस्तों सूपर एमो लेड़िट डिस्टे के साथ में हो गया है लॉंच क अबकर में कुछ जानकारी नहीं मिली हैं दोस्तों Samsung Galaxy J2 को दोस्तों जिस में एक entry level के specification के साथ में दोस्तों launch किया है दोस्तों स्मार्टफोन के अगर बात करें तो यह स्मार्टफोन polycarbonate body के body के साथ में बना हुआ है दोस्तों स्मार्टफोन को अभी company ने 3 color option के साथ में launch किया है जो कि दोस्तों black, blue और gold में आपको मिलता है दोस्तों अगर बात करें स्मार्टफोन के weight के तो दोस्तों इसका weight लगबग 153 gram का है और दोस्तों अब बाकी जानकर कुछ ऐसी है कि दोस्तों Galaxy J2 Pro में Pro के अगर बात करें display के तो दोस्तों यहाँ पर आपको display मिलता है 5 इंच का जो कि दोस्तों super emulated display दिया गया है दोस्तों जिसकी screen resolution है 540 into 960 pixel की दी गई है दोस्तों यह smartphone 1.4 GHz, GHz quad core processor पर बना हुआ है दोस्तों जिसमें आपको 1.5 GB RAM के साथ में 16 GB का internal storage मिलता है दोस्तों इसके अलावा आप micro SD card के support से भी इसका GB को बढ़ा सकते है platform के तो दोस्तों इसे Android 7.0 no guard पर बनाया गया है और दोस्तों Galaxy J2 Pro smartphone में अगर बात करें camera के तो दोस्तों आपको मिलता है 8 megapixel का rear और साथ दोस्तों 5 megapixel का front camera इसमें दिया गया है दोस्तों इस phone के साथ consumer को Samsung cloud पर 15 GB storage के लिए free में Samsung cloud मिलता है दोस्तों connectivity के अगर option के अगर बात करें तो इसमें दोस्तों Bluetooth के साथ में आप dual SIM USB 2.0 और दोस्तों 3.MM का audio jack और दोस्तों GPS और Wi-Fi जैसे option इसमें दिया गया है दोस्तों वही अगर बात करें power backup की तो दोस्तों 2600 की image battery इसमें मिलती है जो कि दोस्तों 3G network पर देखा चाहे तो लगभग 18 घंटे का 18 घंटे तक का top 10 देने के लिए capable है दोस्तों Samsung Galaxy J2 Pro की अगर बात करें कीमत की तो दोस्तों यहाँ पर वियतनाम में अभी official side पर हम देख सकते है दोस्तों यहाँ पर वियतनाम की जो price है उसको अगर हम इंडियन रुपिस में अगर देखते है तो इंडियन रुपिस में यह 9200 रुपे के आसपास में दी गई है हाला कि दोस्तों company द्वारा बाकी बाज़ार में इसकी availability कब तक मिलेंगी इसकी पूरी तरह से कुछ जानकरी नहीं मिल पाई है